नमस्कार भारत के पहले मुबाल न्यूस चैनल मेट और टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर राज्य सभा में समाजवाधी पार्टी के सांसदो का हंगामा केंज रुपर लगाये यूपी के साथ भेधाव कारो योजनाओं के लिए बजट नहीं देने कारो सुप्रीम कोर्ट से आसाराम को जटका नाबालिक से रेप के मामने में जमानत याचिका राग मेडिकल ग्राउंट पर मांगी थी जमानत एम्स बोड में मांगा रिपोर्ट लालू के सिपासलार रघुवंच ने नितिश के शराव बंदी पर बोला हमला कहा नए कानून पर नितिश के विधायक भी उनके साथ नहीं पूचा पहले क्यों बिकवाई शराव और अभी जिन्दा है पाख क्रिकेट हनीफ मुहमाद पीम नवाज शरीफ ने जता दिया था शोग छे मिनिट के लिए रुकी थी हनीफ की धड़कान समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश को लेकर केंद सरकार पर भेदभाव कारुप लगाया है गुरवार को इस मुद्धे को लेकर सपा संसदों ने राज्य सभा में खूब हंगामा किया और वेल में आ गये सपसांसदों का कहना है कि केंद सरकार योजनाओं के लिए यूपी सरकार को बजट नहीं दे रही इसे राज्य के विकास कारियों में दिक्कते आ रही है सपसांसदों के हंगामें के चलते राज्य सभा की कारवाई बार बार सगित होती रही और लंच तक सदन नहीं चल पाया वही लोग सभा में भी शुनेकार के दोरान सपा सुप्रीमो मुलायम सेंग यादव ने इस मामले को उठाते हुए केंद सरकार को निशाने पर लिया मुलायम ने कहा कि केंद सरकार का उत्तर प्रदेश के साथ सौतेला रवईया है देश द्रो के आरोपी जेनी उचातरसंग के अध्यक्ष कनहिया कुमार को दिल्ली हाई कोट से राहत मिल गई है कोट ने कनहिया कुमार को मिली अंतरिम जमानत रद करने की अपील को खारिच कर दिया है हाई कोट ने कनहिया कुमार की जमानत रद करने की अरजी पर फैसला सुरक्षित रख लिया था इस मामली में दाखिल याचिकाओं में रिहाई के बाद कनहिया के सेना के खिलाफ बयानों और प्रधान मंतरी पर टिपनी को देश विरोधी और जमानत की शर्तों का उलंगन करार देते हुए अंतरिम जमानत रद करने की मांग की थी इस मामली में दिल्ली पुलिस ने ये तो कहा था कि कनहिया ने शर्तों का उलंगन किया है लेकिन जमानत रद करने की कोई राय नहीं दी थी और फैसला कोट पर छोड़ दिया था सुप्रीम कोट ने जेल में बंद आसाराम की स्वास्त्याधार पर दायर अंतरिम जमानत याचिका को खारिच कर दिया वे बलातकार के एक मामले के सम्मंध में जेल में बंद है सुप्रीम कोर्ट जियों ने फिल हाल अंतरिम जमानत देने से इंकार करते हुए एम्स के बोर्ड से 10 दिन में मेडिकल जाँच कर रिपोर्ट मांगी है कोर्ट ने कहा कि मेडिकल बोर्ड अपनी रिपोर्ट दाखिल करे और फिर आगे सनवाई होगी गौर्ट लब है कि नाबालिक से रिप के मामले में जेल में बंद आसराम ने सुप्रीम कोर्ट में अरजी दाखिल कर मेडिकल ग्राउंड पर अंतरिम जमानत की मांग की है आसराम पिछले तीन साल से जेल में बंद है और पहले भी मेडिकल अधार पर जमानत की मांग कर चुके हैं लेकिन सुप्रीम कोट से राहत नहीं मिल पाई थी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान हनीफ महम्मद के निधन की खबर सही नहीं है अस्पताल में भरती हनीफ की धड़कने 6 मिनिट के लिए रुख गई थी जिसकी वज़ा से गलत फहिमी हुई यहां तक की पीम नवाज शरीफ ने भी हनीफ के लिए शोग जता दिया अस्पताल ने हनीफ की मौत की खबर का खंडन करते हुई कहा कि डॉक्टरों ने उनके बेटे शुएब को गल्ट सूच न दी थी इसके बाद हनीफ की मौत की खबर मीडिया में आई हनीव को सांस लेने में तकलीफ होने के बाद पिछले महीने के आखिर में कराची के आगा खान अस्पताल में भरती किया गया था हालत नाजुक होने के बाद हाल में उन्हें आईसियो में वेंटिलेटर पर रखा गया है विधान सभा चनाव आते ही यूपी में जोर तोड की राजनीती शुरू हो गई है अज बीएसपी, एसपी और कॉंग्रेस के कई विधायक लखनव में भारतिय जुनता पार्टी में शामिल हो गए हैं सूतरों के मताबिक बीएसपी के दो, सपा के तीन और कॉंग्रेस पार्टी के तीन विधायक शामिल हुए है अब तक जुनके नाम सामने आए हैं उनमे कॉंग्रेस के संजे जैसवाल, शेर बहदुर, विजे बसपा के राजेश शुत्र पार्टी, बालप्रसाद, अवस्थी और सपा के रामपाल यादव है बताया जारा है कि बीजे पी में शामिल होने वाले ज्यादतर विधायों को पर पहले ही से बागी का थपा लगा हुआ है इसमें कई ऐसे भी हैं जिन्हें उनकी पार्टीयां पहले ही दरकिनार कर चुकी है प्रधार मंतिरी नरेंद्र मोदी के खिलाब गोरक्षव को ने मोर्चा खोल दिया है बताया जाता है कि विश्वे हिंदु परिशवत के बैनर तले पूरे देश भर में 5000 सम्मेलन आयोजित कराए जाएंगे मिली जौनकारी के मताबिक दिल्नी में गोरक्षव पर एक रैली भी विश्वे हिंदु परिशवत आयोजित कराएगा पुरे देश में ये सम्मेलन जन्माश्टमी के बाद होंगे इससे पहले पी-एम मोदी ने अपने एक संबोधन में कहा था कि ये सभी फरजी गोरक्षग है केंद सरकार की करमचारियों और पेंशन धारियों की तरहा साथ वेतन आयोग के मताबिक वेतन के लिए हर्याना और पंजाब के सरकारी करमचारियों का इंतजाल लंबा हो सकता है मोदी सरकार जुलाई में ही साथ वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करने के लिए करमचारियों के वेतन में बड़ोतरी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया था पंजाब सरकार ने पिछले साल डिसेंबर में ही साते वेतनायों की सिफारिशों को प्रदेश में लागू करने पर असमर्थता जता दी थी कश्मीर घाटी में पिछले करीब एक माँ से जारी हिंसा और तनाव के मद नजर आज लगाता 34 दिन भी कई इलाकों में कर्फियू और प्रतिवंद लगा है दूसी तरफ अलगवादियों की और से बुलाया गया बंद भी जारी है जुसे आम जन जीवन बुरी तरह प्रभावित है इस बीच अलगवादी मीर वाईज उमर फारुख को हिरासत में लिया गया है एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने बताया कि पुलवामा, कुलगाम, शोपिया और अनतराग कसबों में आज प्रतिवंद जारी हो रहेगा श्रीनगर शेहर सोपोर, बारमुला, हंदवाडा, त्रेगाम, कुपवाडा, बलगाम और गंदेर बल कसबों के आठ पुलिस थानों में भी इसी तरह के प्रतिवंद जारी रहेंगे हाला कि श्रीनगर समेद घाटी के कई अन्य बड़े कसबों में कुछ नीजी बाहन सडकों पर देखे गए थे, लोगों की पैदल आवाजाही भी देखी गई पिछले पांच दिनों में चीनी के दाम में 6 रुपे प्रति कीलो तक की वृधी ने सरकार की नींद उड़ा दी है उपभोकता मंतराले के आखडों के मताबिक बीते 5 अगस्त को चीनी 36 रुपे प्रति कीलो थी जबकि वो दवार को कीमत 42 रुपे प्रति कीलो तक पहुँच गई सरकार को डर है कि कीमत पर जल्द अंकुष ना लगाया गया तो तोहार में चीनी और मेहंगाई हो सकती है इस भी चीनी की बड़ती कीमतों पर अंकुष लगाने के लिए सरकार ने बाजा नियामक सेवी को इसके वादा कारूबार पर प्रति बंद लगाने को कहा है इस साल चीनी की उतपादन भी करीब 7 फिस्दी कम रहने का अनुमान है साथ ही सरकार चीनी पर लगने वाले 44 प्रतिशत आयाच शुलक भी घटागा 25 प्रतिशत करने पर भी विचार कर रही है इस न्यूज बॉलिटन में फिलहाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार